नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आपका poonamskitchen and lifestyle में। आज हम बनाएँगे आलू की पूरी, वो भी बिना भरे और बिना सब्जी के। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे डेढ़ कप गेहूँ का आटा लिया है और आधा कप मैंने सूजी लिया है। तो मैंने एक कप गेहूँ का आटा डाल दिया है बाउल में और आधा कप सूजी डालूँगी। इसके बाद इसमें मैं आधा कप आटा और डालूँगी, आप ध्यान से देखते रहना। और अब इसमें मैं कुछ मसाले डालूँगी। तो सबसे पहले इसमें मैं अजवाइन डालूँगी थोड़ा सा क्रश करके, और उसके बाद इसमें मैं आधा कप आटा और डालूँगी। तो अब आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा अजवाइन लिया है, ज़्यादा नहीं लिया है, मैंने बस थोड़ा सा लिया है। और अब इसमें मैंने आधा कप आटा और डाल दिया है। और अब इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा कसूरी मेथी, इससे खुशबू बहुत अच्छी हो जाती है पूरियों की और टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है। तो कसूरी मेथी ज़रूर डालें, अगर नहीं है तो स्किप कर दें। और अब इसमें मैंने आ, आलू डालना है। आलू को मैंने पहले से उबाल के रख लिया था, एक दो घंटा पहले मैंने आलू को उबाल लिया था। और अब आलू को छील के मैं इसमें ग्रेट कर दूंगी। और आलू मैं मीडियम साइज़ की डाल रही हूँ और इसमें मैं पाँच से छः आलू डालूँगी। और सारे आलूओं को मैं छील के इसी तरीके से इसमें ग्रेट कर दूंगी। उसके बाद इसमें मैं कुछ मसाले और डालूंगी, जैसा कि स्वाद अनुसार इसमें नमक डालूंगी। तो आधा छोटी चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया है। और अब इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, आधा छोटी चम्मच, और आधा छोटी चम्मच इसमें मैं डालूंगी लाल मिर्च पाउडर। और इसके बाद इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा ओरिगैनो। ओरिगैनो आप स्किप कर सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो। मैं डाल दे रही हूँ, इस बच्चों को पसंद आता है ओरिगैनो, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा डाल दे रही हूँ, इसमें टेस्ट अच्छा हो जाता है। और इसमें मैं थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाल दूँगी। अब इसमें और कोई मसाले नहीं डालने हैं, बस इतना। और अब इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स करूँगी, यानी कि इसे मैं एक सॉफ्ट डो बना के तैयार करूँगी। मैंने इसमें दो टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डाल दिया है और अब इसे मैं हाथ से मिक्स करूँगी। और आलू में इतनी नमी रहती है कि आटे को अब्जॉर्ब कर लेती है और इसमें पानी डालने की आवश्यकता नहीं पड़ती है और पानी डालना भी नहीं है। अगर ज़रूरत पड़े तो आप एक दो आलू इसमें और भी ऐड कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये एक सॉफ्ट डो बन के तैयार हो गया है। अब इसे मैं 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ दूंगी। उसके बाद इसे मैं बेल के तैयार कर लूँगी। उसके बाद इसे मैं डीप फ्राई करूँगी। आप डीप फ्राई करने के लिए कोई भी तेल ले सकते हैं, रिफाइंड ऑयल, सरसों का तेल या शुद्ध घी ले सकते हैं, जो भी लेना चाहें अपने पसंद के अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसे मैं छोटी-छोटी लोइयाँ बना के रख लूँगी और अभी मैं आठ पूड़ियाँ बनाऊँगी। उसके बाद मैं बाकी के बाद में बनाऊँगी, क्योंकि बच्चों का समय है इस समय, उन्हें टिफ़िन में ले जाना है, तो मैं अभी उनके भर का बनाऊँगी। तो बहुत ज़्यादा मोटी नहीं बनानी है ये पूड़ियाँ, थोड़ी पतली ही रहे ना, बहुत ज़्यादा मोटी हो ना बहुत पतली हो। जैसे हम लोग कचौरी या पूरी बनाते हैं उसी तरीके से इसे मुझे बेल के तैयार करना है। आप इसे छोटी बड़ी कोई भी साइज़ का बना सकते हैं।
तो सबसे पहले मैं इसे बेल के सब रख लूँगी। उसके बाद मैंने गैस पे तेल चढ़ा दिया है कढ़ाई में डाल के और उसे मैं मीडियम गर्म हो जाने दूँगी। जब तक वो गर्म होगा तब तक मेरी पूड़ियाँ बेल के तैयार हो जाएँगी। और अब देख सकते हैं तेल अच्छे से गर्म हो गया है और मैंने इसमें पूड़ियाँ डाल भी दी है और एक बार में मैंने तीन पूड़ियाँ डाली हैं और जितना एक बार में पूड़ियाँ आ जाए कढ़ाई में उतना ही आप डालें। तो पूड़ियाँ देख सकते हैं अच्छे से फूल गई हैं और इसे मुझे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। ये डेढ़ से दो मिनट में पूड़ियाँ अच्छे से पक जाती हैं और आप देख सकते हैं कलर कितना सुंदर सा हो गया है। बस यही कलर मुझे इन पूड़ियों में चाहिए दोनों तरफ से। तो जब ये कलर आ जाएगा तो तेल में जो ये झाग सा हो रहा है वो बहुत कम हो जाएगा, बहुत स्लो हो जाएगा, आप देख सकते हैं। और अब इसे मैं बाहर निकालूंगी। इसके बाद में इसी तरीके से मैं सारी पूरियों को तल लूँगी। तो अब मैं मेरी बची हुई पूरियों को भी तल लेती हूँ। ये देख सकते हैं इस बार भी मैंने तीन पूरियाँ इसमें डाली और इसे भी मैं फ्राई करके निकाल लूँगी। और इसको भी मैं उसी तरीके से फ्राई करूँगी जैसे पहले मैंने तीन पूरियों को फ्राई किया। तो इसे भी देख सकते हैं अच्छे से फूल जाए तब इसे आप पलट दें और उसके बाद दूसरी तरफ भी अच्छे से पक जाए। अभी आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा झाग निकल रहा है कढ़ाई में। जैसे पूड़ियाँ हमारी अच्छे से पक जाती हैं तो कढ़ाई में जो ये झाग निकल रहा है ये बिल्कुल भी कम हो जाता है, ये दिखता नहीं है। तो इसका मतलब होता है कि हमारी पूरियाँ अच्छे से पक गई हैं और अच्छा सा कलर भी आ गया है। तो आप देख सकते हैं। और अभी मेरी पूरियाँ बनके तैयार हो गई हैं और अब मैं बच्चों का लंच बॉक्स में ये डाल दूँगी, वो सॉस के साथ खाएंगे, उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। आप इसे किसी भी सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं, जैसे कि कद्दू की सब्ज़ी है, पनीर की सब्ज़ी है। अगर आप लोग को मेरा बनाने का तरीका पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.